कड़ाके की ठंड ने उत्तर भारत को अपनी गिरफ्त में पूरी तरह से ले रखा है। मौसम विभाग की बात करें तो मौसम विभाग के मुताबिक पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तर प्रदेश और उत्तर राजस्थान में न्यूनतम तापमान 7 से 10 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया। घने कोहरे के कारण ट्रेन सेवा प्रभावित हुई और दिल्ली आने वाली लगभग 30 ट्रेन देरी से चल रही है। घने कोहरे की वजह से विजिबिलिटी 100 मीटर से भी कम हो चुकी है। तो देखिए 100 मीटर से भी विजिबिलिटी कम हो चुकी है। 2 जनवरी तक बहुत घने कोहरे का अनुमान मौसम विभाग की तरफ से जताया गया है। शीतलहर की चपेट में है पूरा उत्तर भारत। ठंड के साथ साथ किस तरीके से साफ तौर पर मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है कि देखिए आने वाले समय में घना कोहरा जो है वो भी देखने को मिल सकता है। तो 2023 में चांद के दक्षिणी ध्रुव पर लैंडिंग और सौर मिशन के सफल लॉन्चिंग के बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो की बात करें तो आज साल का पहला दिन खास होने जा रहा है। इसरो साल के पहले ही दिन दुनिया का दूसरा और भारत का पहला ऐसा सैटेलाइट लॉन्च करने जा रहा है जो अंतरिक्ष में होने वाले रेडिएशन, आकाशगंगा और ब्लैक होल्स का अध्ययन करेगा। एक्सपोसेट का पूरा नाम एक्सरे पोलरीमेट्री सैटेलाइट है। इस मिशन के जरिए इसरो ब्लैक होल और न्यूट्रॉन तारों पर भी स्टडी करेगा। इसके साथ ही इसरो 10 और पेलोड भी लॉन्च करेगा। तो साल के पहले ही दिन इसरो की तरफ से एक तोहफे के तौर पर पूरे हिंदुस्तान को ये बड़ी उपलब्धि के तौर पर इसे देखा जा रहा है। एक्सपोसेट सैटेलाइट अंतरिक्ष में रेडिएशन की जांच जो है वो की जाएगी। सुबह 9:10 पर PSLV C-58 से ये मिशन जो है लॉन्च होगा, जिसमें 10 और पेलोड लॉन्च किए जाएंगे इसरो की तरफ से। लगातार इसरो की तरफ से नए नए कीर्तिमान स्थापित किए जा रहे हैं और इन सब के बीच में आज ये बड़ा कीर्तिमान नए साल के पहले ही दिन किया जा रहा है। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर ये वो कीर्तिमान है जो साल के पहले दिन स्थापित किया जाएगा। श्रीहरिकोटा के आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से ये तस्वीरें आपके सामने हैं। एक्सपोसेट के अलावा की बात करें तो देखिए 10 और पेलोड जो हैं वो लॉन्च किए जाएंगे इसरो की तरफ से। तो नए साल के पहले दिन इसरो अंतरिक्ष में कामयाबी की नई इबारत लिखने जा रहा है। इसरो आज PSLV C-58 से एक्सपोसेट मिशन को लॉन्च करेगा। इसके साथ ही 10 और पेलोड लॉन्च करेगा। इसे श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से सुबह 9:10 पर लॉन्च किया जाएगा। हालांकि इसरो के लिए ये मिशन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। दरअसल एक्सपोसेट अंतरिक्ष आधारित ध्रुवीकरण माप में रिसर्च करने के लिए इसरो का पहला समर्पित वैज्ञानिक सैटेलाइट है।